नमस्कार। वीडियो शुरू करने से पहले एक जरूरी बात, हमारी Sunnice की चुनावी यात्रा निकल चुकी है। उत्तर प्रदेश के हर शहर, हर जिला, हर विधानसभा में यूपी की जनता का मूड जानने के लिए कि आखिरकार इस बार यूपी में किसकी सरकार आएगी। तो ग्राउंड की पल पल की खबरों के लिए जुड़े रहे हमारे साथ। अब आते हैं वीडियो पर। आप देख रहे हैं Sunnice News और मैं आपके साथ सलोनी सरीन। RRB NTPC result में गड़बड़ी का आरोप लगाकर बिहार में जगह जगह अभ्यर्थियों ने जमकर हंगामा किया। पटना, भोजपुर और गया में विरोध प्रदर्शन हिंसक भी हो गया। इसके लपेटे में अब पटना वाले khan sir आ गए हैं। अभ्यर्थियों को भड़काने के आरोप में उन पर पटना के पत्रकार नगर थाने में केस दर्ज किया गया है। पुलिस ने उनके साथ साथ कुल 6 टीचरों और 16 छात्रों को भी नामजद किया है। इन पर रेलवे अभ्यर्थियों को हंगामा और प्रदर्शन करने के लिए भड़काने का आरोप है। पुलिस ने khan sir पर उनके एक वीडियो के आधार पर केस दर्ज किया है। तो चलिए जानते हैं आखिर उस वीडियो में क्या था जिससे पुलिस ने khan sir पर शिकंजा कस दिया है। 30 नवंबर 2021 को khan sir ने अपने YouTube channel पर RRB NTPC से संबंधित एक वीडियो डाला। इसमें उन्होंने नौकरी से संबंधित सभी जानकारियों का जिक्र किया। भर्ती बोर्ड की खामियों को बताने के साथ साथ उन्होंने किसान आंदोलन से संबंधित कुछ तस्वीरों को साझा करते हुए कहा कि छात्रों को अपनी मुहिम किसान आंदोलन की तरह लंबी चलानी होगी। उनके इस वीडियो पर 25 लाख से ज्यादा व्यूज थे। सबसे कमाल बात उस वीडियो की ये थी कि 2,40,000 लाइक्स मिले, जबकि इस वीडियो को एक भी डिसलाइक नहीं मिला। इतना ही नहीं, अभ्यर्थियों के समर्थन में उन्होंने 1 दिसंबर को ट्विटर पर #justice4railway student campaign भी चलाया, जिसमें लाखों लोगों ने ट्वीट किया। RRB NTPC result को लेकर khan sir ने यूट्यूब पर वीडियो की सीरीज बना डाली। हर वीडियो पे वह छात्रों की समस्याओं को लेकर रेलवे पर सवाल उठा रहे। एक वीडियो में उन्होंने रेलवे पर एक पद के लिए प्रारंभिक परीक्षा के रिजल्ट में केवल 11 अभ्यर्थियों को सिलेक्ट करने का दावा किया। उनके मुताबिक रेलवे ने एक ही अभ्यर्थियों को 4 बार जोड़ा है और उसी से 20 गुना रिजल्ट बता दिया है। khan sir के मुताबिक 3,80,000 छात्र जो इंटरमीडिएट के थे उन्हें आगे की परीक्षा के लिए आयोग घोषित कर दिया है। उन्होंने रेलवे परीक्षाओं से जुड़ी सबसे बड़ी परेशानी रेलवे के खाली पदों पर वोटिंग लिस्ट नहीं निकालने को बताया। वो रेलवे में पदों के खाली रहने की वजह भी इसे ही बता रहे हैं। इतना ही नहीं, khan sir ने छात्रों के मसले को उठाते हुए अपने वीडियो में रेलवे पर छात्रों का 3 साल बर्बाद करने का भी आरोप लगाया था। बिहार समेत कई राज्यों में रेलवे के RRB NTPC result से नाखुश छात्रों ने 24 जनवरी को प्रदर्शन शुरू किया। इसका सबसे ज्यादा असर बिहार में देखने को मिला। छात्रों ने गया में रेल के कई डिब्बों को आग लगा दी।
वहीं सवाल उठ रहे हैं कि क्या महज 2 दिनों में सामने आया गुस्सा है या इसकी तैयारी पहले से हो रही थी। इन्हीं सबको लेकर पटना वाले khan sir आरोपों के घेरे में आ गए हैं। बुधवार को गया में हुए हिंसक प्रदर्शन पर khan sir ने सफाई दी। पत्रकारों से बातचीत में कहा कि स्टूडेंट्स को बहकाने की अफवाह मीडिया ने फैलाई है। हमारे यूट्यूब चैनल को पूरी तरह से फ्रीज किया गया है, हम लोगों को रोका गया है। अभी यूट्यूब पर आरआरबी लिख रहे हैं तो यूट्यूब उसे डिलीट कर दे रहा है। हमने तो मना किया था कि 26 जनवरी को कुछ नहीं होना चाहिए, हम चुप हो जा रहे हैं तो आंदोलन भी चुप हो जाना चाहिए। FIR दर्ज होने के बाद khan sir अपनी पटना वाली कोचिंग को बंद करके फरार हैं। बुधवार यानी 26 जनवरी को बिहार के कई जिलों में छात्रों ने स्टेशन पर उग्र प्रदर्शन किया, कई जगहों पर ट्रेन को आग के हवाले कर दिया। इसके बाद khan sir समेत 6 कोचिंग संस्थान संचालक शिक्षा पर पत्रकार नगर थाना में केस दर्ज किया गया। इसके बाद आज सुबह से ही khan sir गायब हैं। आखिर में जान लेते हैं आखिर कौन है khan sir. Khan sir प्रतियोगी यानी कंपटीशन परीक्षाओं की तैयारी कराने वाले छात्रों के लिए अलग अलग विषयों पर वीडियो बनाते हैं। पटना में खान जीएस रिसर्च सेंटर नाम से उनकी संस्था चलती है। रोचक, आसान एवं देसी अंदाज में वीडियो होने के चलते छात्र और अन्य लोग उसे देखना काफी पसंद करते हैं। यूट्यूब पर उनका एक चैनल है जिस पर उनके करीब 14 मिलियन से ज्यादा सब्सक्राइबर है। अब देखना ये होगा कि अब इस मुद्दे पर और क्या नई अपडेट सामने आती है। मैं आपके सामने इस मुद्दे की सारी अपडेट्स लेके आती रहूंगी। तब तक के लिए आप जुड़े रहिए मेरे साथ और देखते रहिए Sunnice News. साथ ही साथ इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन दबाना ना भूलें। Thank you.